सबै संपुड मननली परिवारलाई आई ख्रिष्ट एशुको नावमा जय मसी अज ब्याना परमेश्वरको जिविद बचन एशे याको पुस्तक बाटा मत पहरुको बिचमा बनना जाना लायक शुँ तपहरुली महसंग एशे याको पुस्तक खोलना सकनोंच एक सठी अधाय पिष्ट संख्याश हजार चब्याश हजार चब्याश एक सुन्ना दुईश्व मा पर्नेश्व एदिशैन बने मसंग सुन्न हश्व एशे या अगंबक्ता कुप पुस्तक बटमा पड़ देशु परंप्रभु पर्मेशोर को आत्मा महमाथी शा किना भने गरीब हरुलाई सुसमचार सुनावन का निम्ति परंप्रभुले मलाई अभिशे गर्णु भायको छा मन भाचे का हरुलाई हिरदेलाई बाधन कैदमा परिकाहरुलाई शोतनत दिन र बंदनमा परिकाहरुलाई छुटकराको गोशन गर्न उहाली मलाई पठाउनु भायको छा परंप्रभु को प्रस्चनताको बर्ष र हमरा परमेशोर को बदलादिने दिन को गोशन गर्न सबै विलाब गर्ने हरुलाई सांतोना दिना र सियोन मा विलाब गर्ने हरुलाई खरानी को सट्टा सुन्दर्ता को मकुट र सोक को सट्टा आनन्द को तेल लगाई दिना निरास मन को सट्टा प्रसम्शा को पुशक पैराई दिना उहां को गौर प्रदर्शन होस भनेर परम प्रविले नहीं रूपन भाईको धार्मिकता का फलाट हरू तीमेहरू कहा लाईने चन। येशु प्रविको नावमा आमेन। पुष्टक भनीन चा बने दोस्रो खंड चेहिं 40-66 येशु लाई दुई भाग गरेर आमेले हेरना कोशिश गरने चाहूं। अनुसामियस को परिचे तिरा लागने चाहूं। लोगप्रिय अगमबक्ता मानिय का थिये। इसेया होसेर मीका का समकाली अगमबक्ता मानिय चन। इसेया एस पुस्तक को लेखक बाईवल विद्वान को बनाया अनुसार इसेया ने हुन बने प्रस्टा हों चा। लेखक वोईनन बने कुने पिनितेशतु प्रमाण आधार भेटिये को सईना, इसेयाली लेखन भयको पुस्तक हो। समन्ने तया एसे या दुबई पुष्टक अरूले न्यायर उदार को विशेमा सिकाऊँ दछन। एसे या अगंबक्ता द्वारा उदार दुष्ट रास्ट हरुकू बेरुद्धमा बोली एका अगंबाणी हरु यस पुष्टक मा समावीश गरेका छन। एसे या मने शरुका पाप अउदे गरेको पर मेशर को न्यायेको विशेमा परमप्रभु को बचन बटा पहला आफना जातिलाई रा समकालिन जातिलाई चेतवानी देका थिये। एसे या ले युदा का राजा हरु उजिया, योताम, अहाजर, हिजक्या को शासन कालमा एसे अगंबाणी कहे। मनस्य जो तिनले परमप्रभु को द्रिष्टी मा जुन कुरो खराब थियो तेई गरे, एसे या लाई मनस्य कही क समय मा मारियेको थियो, कुरोर प्रकारले उनलाई आराले चीरे रा मारियेको थियो बने रामे बाईवल मा पन्ना सक्सौ। एसे अगंबागता द्वारा घरी-घरी एरुस्यलेमर योदा का मनिस हरुको दुस्टतार पाप कारण दन्न भोगनेशन पने रा चेतवानी पनी एसे या ले दियेका थिये। बेविलोन मा कैद को विशे मा अगंबाडी गरे का थिये एसे या 49 अध्याय मा विशेस गरे को आमी पन्न पाउशं। तेस बन्दा पसिका 44 देखी 66 अध्यायरुमा चे आमी बेविलोन बाटा कैद गरेरा लगिन हेरुको विशे मा हेर ना सकत सहूं। एक धार्मी मसिय परमप्रभुको आगमनले उधार्र मुक्ती लाउन होनेशा। पड़ मेशोर एक नयार धार्मीक राज्ये को इस्थापन गर्न होनेशा। यहां दुबई पुस्तक लाई जोर्ने काम एशू ख्रिष्ट को उधार को काम हो। यो पुस्तक को विशेस तारु हेब्रो कविता नक सैली मा लेखे कोशा। कविता को सुन्दर ता सक्ती सहाहितिक मोतीहरुको रूपमा परिचित छो। एसाया लाई सुसमचार प्रचार गरणे अगम्बक्ता बणियेको छौ। यहां पुस्तक मा मशिह संबंदी अगम्बाणीयरू सुसमचार प्रचार को अगम्बक्ता। एशुख्रिष्ट को सुसमचार पूर्ण इस्पस्टता रुपमा गोशना गर्येको छा एशे याको पुष्टक लाई शुसमचार को पाचाउँ पुष्टक बनी भन्ना सकिन छा बायवल मा पुरानो करार मा भैका पुष्टक अरु मद्दी धेरै इस्वर सास्त्रिय अगामबानी अरुको पुष्टक बने र एशे याको पुष्टक लाई भनिन्चा एशे याको नामको अर्थ चैं पर मेशूर बचाउणू उन्चा उधारक हुनूंचा यस्पुष्टक को उधार भन्ने इसमा धेरै सब्द धेरै दिवन्दा धेरै पटक जन्ने 150 पटक जती दोरी राय को पाइन्चा मसिया सब्द को अर्थ चैं अविशेक गरियेको बन्ने उन्चा अनि विशेस गरिकना राजा हरू, सावल राजा लाई, दाउद लाई, समयल ले अविशेक गर्ण भयोर त्यां पर मेशूर ले पवित्रा आत्मा ले पुरा भरियेको उन्चा राजा हरू को जिबन मा आमी राशासन करेको पढ़न पाउसुं बाइबल मा आमी तुक पढ़ने छों, एक सामयल दसको एक पढ़ने चाहां चुत परिको बिच्मा, सामयल ले एक ढोंगरो तेल लियेरा, तेल सावल को सिर्मा खन्याई दिये, अनि उनलाई चुम्मन गरेरा भने परम प्रभुली तपाइलाई आपनू परजा इस्रायल मा थी अविश एक गरनू भाहे को छा, पईलो सामयल दसको एक मा, तेसे गरी का न, राजा दावुदलाई पनी सामयल ले शींको तेल ले अविशिक गरे का थी, जब अविशिक गरे तब यहां, आमी देर्चों सावल राजा मा पवित्र आत्मा उत्रनु भायो, जब बिदा होना सावल सा एक सामयल दसको नौमा, यहां सावल राजा दावुदलाई सामयल ले तेल ले अविशिक गरे पची, सावल राजा दावुद मा थी, पवित्र आत्मा उत्रनु भायो, तिनेरु को मन नया बनाई दिन भायो का घटना आरो, आमी बाईबल का खंडा आरो मा, पुरानु निय मैं सरे पडशाओ, नया करार मा पनी एशु को बारे मा युँ खंडा आयले, आमीले पड़े को एशे या, एक साथिको एक देखी, तिन जुन खुना पड़े हो, यहां पड़म प्रभु को आत्मा, महमाती सव अनेर, एशे या, एशु ख्रिस्ट को बारे मा गरियो का अग नया नया मारा लुकाचार को 18-19 मा पुरा होंचा, मती को पुस्तक मा पनी आमी एरन सक्षाओ तिन को सूर रा सत्र या, अनी एशु बप्तिस्मा लेरा तुरूंते पानी बाटा माथी निश्कनु भायो, अनी सोर्ग उग्रियो रा वहाले पड़मेशर को आत्मा लाई अनु भायको देखनु भायो, तब सोर्ग बाटा तियु बाणी आयो, इनी मेरा पुत्र हुन, इनी संगा मा अती प्रस्टन नचो, अनी या कसरी पवित्र आत्मा एशु प्रभु मा थी ओड़ली आउनु भायको कुरा आमी नया करार मा पन्न पाउशों, रा पुरानु कर पुत्र हार का खंडारू मा या तिरियक्तो सिद्धानत को आशे पाईंश, अनी पड़े को खंडा, एसा या एक्सथी आधाय को इदी हिति नामी यहेरियों, त्याहां हेरे को खंडा अनु सार, परमेस्र को आत्मा, पवित्र आत्मा परमेस्र, ये शु ख्रिष्ट मा थी अनुप भाई को कुरा यहां हेर सूँ और परम्प्रवु परमेशुर का आत्मा महमा थी सा। यहां परमेशुर परम्पानाले हिता पुत्र आत्मा लाई त्रियत्त लाई जनाऊँ सव इस खन्डामा यहां नयकरार महपनी तेह कोरा आमीरी पड़ी भकरेइ अनि सोर्ग बाट येस्तो यवटा आवाज आयो तिमी मेरा पुत्र आव। आव तिमी सव मह प्रस्थन शू य मर्कुस को एक एक आरम पने त्यां तेह कुरा लेखे को आमी पाउंशाओं। उन्नोई स्पदमा आमी त्यक्रा विशेश गरीके न एरना सक्सौ। परम प्रभु को आत्मा उहामा थी आउनु हुने छौ। तेह सरी इस सवय कुरालेचे पवित्र आत्मा को स्वकाई येशु खृष्णी शरुगर्णु भन्ना आगाडी जीवनमा अपने श्वकाई गर्ना आगाडी पवित्र आत्मा को अभिशेक येशु आफेले पाउंशाओं प्राप्त गर्नु भयो। तेह साथी येश्व को मिशन सफलवय को करामी येशरी पुरानों करार मा पने येश्व को चरित्र लाय जनावने पवित्र आत्मा को बड़्दान Aру落को पुणताको रूप मा मिया भेरना सक्सों तो अई लिए पड़ेका खंड अरो लिले पवित्र आत्मा बुद्धिको आत्म, समझको, सक्तिको आत्म और शल्हाइको आत्म और पवित्य ज्यान को आत्म और परमप्रभू भाहय को आत्म इसलेजी परमेशर को आत्मको बर्दानारु को पुर्णता को भीषे में आमें लाए शम्जाउं सह। हैं पुरा गरना पर मेसर को मिशन को सेवकाई गरना का लागिए पर मेसर को आत्मा को अभिशेक आवसकता थियो और मेसर को इच्छा एस को जिवन मा पुरा भायरा पूरा आजा मंडलि लाए युक रा सुमपन भायको छो बना जाने लाहे इसको इच्छा पड़ मेर मेंच़को जिवन मां कसर आप परमेंशो को ईच्छा लाहे इसको जिवन duż यान भाग गर इ注ता आभाई प कत रहे हैं इसे येगें पुष्त को केललाई लुका 2 को 8-a 19 स्फद मा पढ़नी भईगतों है, आमी येद्न सक्षिमे यहां, आमी ये लुका 4 को 8-a 19 स्फद मा पढ़नी जाना लाएकों छेु. किना बने गरीब अरुलाई परम प्रहुक आत्मा मामाथी छा किना बने गरीब अरुलाई सु समचार शुनावन का निम्ती वहाली मलाई अविशिक गर्ण भायको छा यहां लुका चार कु अठार और उन्डशुवद मा पनी आम्य वकुरा पॉरा भाय कोची नया करार मा आए रहा येसु कु बारे मा गरियेक अगंबानी यहुरू नया करा आरमा आर पूरा भाय का सन और कौसरी पयले कुरता आमे यह रहां गरीब हरु लाई सुसमचार सुनाओन अका निम्ति परंपरव का आत्मा माम आ ती छा ये सु आखेलि बन्य मेग आ लुका मा गरीबनाने को कसरी बुच्च shoulders थी गरीब हेरु भने का जो आत्मा मा दिन होने हो संसार को गरीब शंसार को धन् समपती दौलत हैना तर आत्म को कुराला या जनाऊंचा अनि आत्मी की रूप मा दीन, बिनम्र, नम्र होनेरू, चूट, लागेकारू, भैचाईनी होनेरू, ती जो गरीब शन, परमेश्वर बट टाडाशन, उनने लिए परमेश्वर लए चिने का शैनन, सबाई कुरावने शोंग दुखी वायका शन, बेचाईनी वायका शन, चाहिन चाहिना, आज संसार माईली पिन आमिले, हेले होने बर्तमान परिशिदी, तेस्ते आवस्था आम्मानी शरू देख्षाउ, येश्वर नचिने मान्चेरू, दुखी शन, गरीब शन, असाये शन, तूराशन, तूराश एसवर आको पुस्था खोलन भईर, पर्ण माईल, येश्य ख्रिश्ले लुका की शुचारमा, येश्य आमि पर्न सक्सो और ये पड़ेको क लुकामा पड़ेको अनुसार, गरी बरुलाइ येश्य समचार सुनाओन का निम्ती, तूराँ में शन्ली, माला अविष्यश्य इस्राइल को अभस्ता पने तेस्ते ही थियो, ते इस्राइली अरू दुखा, कस्टा, अभाव, दुखी, गरीब थिये, अनि उनेरको सबय अभस्ता नरामरू थियो, ते सबय ती कुरा लाई, बनाउनो लाई, पुननिर्मान गरना लाई, बनारामिले यहां चारपत देखी पसाड के खन्द पड़ी वने, तेयां देख्सें कस्तो अभस्ता थियो, उजाद अभस्ता थियो, इजराइली अरू को तेया तेयां, तेयो कुरा लाई बनाउनो को लागी, पुननिर्मान गरना को लागी, मलमपटी लगाउनो को लागी, परम्प्राविले मलाई, ति गर्णो हो भख नुद्पत्सां अज़त्रो भगधा नेशल्ग धिशने, नुद्पत्साए। आपाने बनावने जिवन पनी बेचाइनी चाहा चिंता फिक्रीचा त्योक बाट नया बनावने को लागी मन परमिष्वर लियां गरीब अभी शू समझा सुनावने को लागी त्या मलाई अविशेगर्ण भाहे को छा अन्य येको पुस्तक मामीली ये पड़े को खंड अनसा लुका चार को अठार अन्य इसलिवी न थेक्वरा लाई उद्रित गरेगो छा अन्य आमी इसलिवी पर्णु भाहे को खंड वाले दोसरो दुपत पर्णु भाहे न त्या पर्णु प्रव्रकु बदला देने बर्षको गोशन गरन लाए त्योजी खंड पर्णु भाहे न तेसे गरिका न, आमी दोस्रों, मन भाचिय कारूलाई बाधना, जसको मन मा चोट छा, पीर छा, चिंता छा, फिक्री छा, तूटे को छा, फुटे को छा मन, मन भाचिय को मन, कसरी भाचिय रुख को आगावा भाचिय न सक्षा, और मन भाचिय कारूलाई बाधना, परमिस्व जोगो शांती माला उनको लागी तोनेको हिदेको अबस्ता लाए इस्रालियरुको अबस्ता जसरी तहां पहाचियको दुख्यको तुक्रेको मन थीओ सारे इसका मानसिक आत्मिक्रा मन अजुक थिए और आजा हम्रा पासिटिए मानसिरुक अबस्ता तेश्टया अमि वादन परम प्रभल मलाय अविस्थीख गर्णू वैगाशा तियो नाजु का वस्त बट भेरि नया गर्ना लाय बलियो बनावन लाय परमिशो ली अविस्थीख गर्णू पावनिवैकु Brave तेसरोजी कईदम परेकाय अरुलाई रा शुटकरा दिना लाई बंदन बड़ा मुक्त गरना लाई दुस्टता का बंदन रा तोड़ना को लागी सैतान को प्रभुत्तो बड़ा शुटकरा दिना को लागी सोतंतर गरना को लागी मेशर को आत्मरे मला आविशेग गरना वेक आज संसार को अवस्ता तेस्ता ही सा, तेस्तो अवस्ता में रहे कार लाई या, कईद अनि, कईद बनाले, एक दमे यो सारेरी कईद न भायरा, आत्म की कईद, पाप को बंदन में रहे कार लाई, पाप को दासत्त में रहे कार लाई, अनि पाप ले गर्दा सबय कुरा पापले जे अराँ से तेगाज संसार तेग गरीडाया को सा, पाप करम सा, संसार मा पापले भरीगु संसार सा, तेस बट पूरा सोतंत्र गर्न लाई, तेया बट शुटकरा दे नगल लागी, और मलाय अभिश्यक गर्न वायकशा वान्दा, ये सु ले त्या अभाईक को खन्नमगरी का अगांबाणी, सब अक्षे रसा ने ने मारा पुरा भाय को रामिया, इसरी हेरना, पांश में कई दिमा परेकार लाई, बंदन में परेकार लाई, सोत अंतरा गरना, सैतान को प्रहुत्तो में रहेकार लाई, सोट करा दिना, परमेश्वर, यो एसले कशरी पु प्रमेश्वर को राजे मारा पुरा गरना भाय को रामिया, परमेश्वर को राजे मारा पुरा गरना भाय को रामिया, परमेश्वर को राजे मारा पुरा गरना भाय को रामिया, परमेश्वर को राजे मारा पुरा गरना भाय को रामिया, परमेश्वर को राजे मारा पुर पर मेश्वर को, वहां को इच्छा, पर मेश्वर को श्यवकाहि मा पूरा रुपली आमे, देख सहूं, आजा एश्व आफेली, पर मेश्वर को इच्छा खोजनु भायो गित्समनी बगाईचा मापनी अरेका माने सरलाई आत्मी का खली दिन ताकि तिनेर विले सुष्वमचार का जोती देखना सकुन, उधार प्राप्ता गरना सकुन, सैतन रा पापकु दन्न बाटा दोस्तिनर मुगत अउना सकुन, यह घोशना वाने गर्ण बयो, यह सकारण पुत्र ले तिमेर ले शोतंत्र गराय भने तिमेर नेश्चे नेश्वतंत्र होने शो, यह सपई बंदन मुगत तोड़न लाए, यह कुरा यह सुले, तो कुरा आपनु मिशन, स्यवकाय, जब पवित्र आत्मा को भरपरी वाने आफेले, अभिश्यक्त होनो भयोते स्पची वाने सबी कुरा माती, दोस्ता माती, बंदन माती, रोगी विरामी माती, चंगाय गरने काम, भुता आत्मा देखिले रसवे, सपई शेवकाय, वाने पुरा गरनु भयो, संसार को मिशन पुरा गरे रवा, अन्ति मा वा सिद्यो बने रवा, परमिस्र को आत्मा अफलार पन गरनु भयो, तेती मत्र नबार मां फेरी बारी वोटना भयो, चेला अरुका रूप मा देखापन भयो, रनी चेला आर आत्मा एला उन्ति मां फेरी जिला दियरा पवित्रा आत्मा दिमारे सवे लव, मत मी जिलमा दिना म olmas के आत्शा, आजा, वाले पुरा गरनु भयो को मिशन, हेलारी को मन्डली गशन, मा छोड़े रहा येशु प्रमिश्र को साथ मा दायने बावली हाथ पटी बिराज मान हुनुँचा रहा आजा हमिलाई सुम्पनु भाईकचा मंड़लाई सुम्पनु भाईकचा तेसलिए या बिलाव गरने सोग गरने हरुका लागी सांतोना दिना मनमा सांती भाईकार तिन पदमा परमप्रव को प्रसनतको बर्षा गोशना गरना आमरा बदला दिने दिनको गोशना गरनार सबय बिलाव गरने वलाई सांतोना दिना शियोन मा विलाब गळीरोलाई ख़रानी को सठ्था, சुन्दर ताको मकुट, सोक को सठ्था आनन्द को तेल लगाईदिना, निराषमन को शठ्था, प्रसमस्दा को पोशक पैराई दिना, उहांको गवरप्रदस्न ऱोस्वनेरा परंप्रवलेने रोपनो भयका धर्मिता को पर मिर्शुर ले कशरी एक दमे कविता को भासा माया या वह ब्याख्यापनी गरना सकी देने इसको आर्था, बुझन पनी सकी देना धेरे गार हो सा, पर मिर्ण अलंकारीक सब्ध मा बली का कुरारो, अनु पवितरा आत्मा आध में ले पुरा गरनु भायो। पराबमिर्शुर एशुले गर्णु भाईका सबै शबकाय द्वारा नया करार मा, पुरानु करार का कुरारो पूरा भाईका संठ। ते यह कुरा आजा मंडली लाइ, एश ले दिन भाईको चेला आजलाई सुम्पन भाईको कुट्टा कुराया, खरानी को सट्टा सुंदरता को मुकुट्ट, आनन्द को ते लगाई दिना, अगी परमपरबुली अविश्य करन भाईको छा, जिम्मा दिन भाईको छा। अगर दार्मिता को फलाट रूक बोट बिरु आओ अगर शुरिलो काट चाता जस्ते यसमा पानी बड़ा पनी ओत लाग न सकीं छा बल्यो काट बने बने गश्ते यसको आयो पनी तेरे लामो तिन से बर्श बंदा बेशियों चा बने आमी पढ़ना पाऊंशाओं इतिहांस बाइबल का कुरा आयो हिर्दा खेरी यानी त्या फलाट जस्तो विश्वास बने बल्यो फर्निचर को निमती बिशेश प्रयोगर ने काट अनि आमरेको विश्वासी तेस तिमेर को विश्वासी फलाट जस्तो उने चा तिमेर कालाईने चा धार्मिक दागा फलाट अरी का पड़ एकिल आने सो बने रहें लेखिक को कुरा। आपनेश्वर को भचन लाए रहें बने आमिया परमेश्वर भहनों छो। तिमेर धार्मिगता का फाला तैरो कला आयने छो। अनि चेला रुलाई दिन वाई को येश्विले दिन वाई को पवित्र आत्मा अब आमियरे शी भववचन मा पड़ि वने आ परमपुर को आत्मा आमी माथिसा बने रहा पड़े मनाली आजाव में, आरेक लाई, जतिले विश्वास गरे गाँछ़ओ, परमेशर को पवित्रा आत्मा आई माई दिन भाई को छो, अनि, वहाँ, अवाँ हलाई, आमे धन्ने बाद चड़ो न सक्षओ, परमेशर दिन भाई को पवित्रा आत्म प्रेजित एक आठ्म पनी पवित्रा आत्म तिमेरु मा थे आउनु बईशिति मारे सक्ति पाउने सव और एरुसलेमा सामरियामा सार यहुदियामा सबै ठाउमा अमेरा साक्षिर गवाय होने सव बनार त्या लेखे का कुरारु आमिलाई पडमेस्वरी दिननु भाई को जिम अमेवारी के रहे सता बंदा है यह सु आफे नमना उनु भायो यहां हमेले एरुओ धेरे कुरा आमिले यहां पड़े का चाहूं और यहां हमरो विश्वास से एक दम धार्मिक्ता को फलाड जसते ही बलियो विश्वास परमिश्वरी लाई पक्ली राखने विश्वास नह को सरी हुँँचा के बाया बने कुरा चाहत्तर परमिश्वर नेईम को प्रभून हुँचा पवित्र आत्मा सोर्ग बटा आमिलाए अविश्वर शिक्त गर्ना परमिश्वर आदे नेईम संगा हुँँचा अमेर का सब प्रिये जन परिवारे रिशंगा हुँचा प्राद मिनि श्थान में राखने बहल अक्पुने अमिने पूरा नमार दिन पाष्टार समयल काढ़ता हम और नमusionszen के अधायो है। त्याग, पूरण रूप मा, परमेशर को इच्छा, तरसरी येश्वले गरन वाई, तही कुरा हमे वहाँ वहां को जीवन मा देखियों, परमेशर को सक्ति कसर अंतिम समय पुरा गरन वाई, अनि आजा, महले पास्टर गुरुबा को बारे मा, आमेले वहां पास्टर नी गु ए liकितन चिर्टी लेन वायी मोद मी अल्टू पकमर चुन धना वायी जहा मासु जड़को कि भायी सुर्वाया कि लिखा तीन जीव आई फिर भायो चुन परमेसर को मिशन पूरा गरन बईव और वहरु का आधर्निया, वहरु एकदमेई स्राध्दाका बक्ता जन्धं गुरुजन होनुचा अमिए वहरु लाई माय गर्षओं, आमेर वास्ता गर्षओं भने आज यो वहरु ले शुरू गरन बईव को स्यवकाई मिशन परमेसर को अनि परमिसर को मिशन पूरा गरेला आनन्द को गारमा हुनुँँचा अनि आमिलाई पनी आज तेही मिशन परमिसर दिन वह गाचा गरीब अरु लाई सु समचार सुनाऊना को लागी अनि आज परमिसर दिन वह गाचा गरेला आननको लागी कि आमिलाई परमिसर ले राखनो भईक हाजा अनि परमिसर ले आज हमिलाए पडमेशुर के इच्छा पुरा गरना लाए अमरा इच्छा पुरा होदेनने संसार मा पडमेशुर के इच्छा पुरा होँचन जे चान होँच ते ही पुरा गरन होँच हमी जे चान चें तो पुरा होदेना अनि आज तेसले गरदा हमिलाए प्रमेश्वर ले चुन भयकोच, चान भयकोच, रोजन भयकोच, और पवित्र आत्मा को छापपने लगाए दिन भयकोच, और पवित्र आत्मा को छापपने लगाए दिन भयकोच, और पवित्र आत्मा को छापपने लगाए दिन भयकोच, और पवित्र आत्मा को छापपने हाल्य दिने भाई को अछ 담ps, यही पवित्राश सक्ते आध्माइ, हम्हां को सेवकाई मा, अफैलाइ दिने सक्षाऊ। मेरो सेवकाई, होईना मेरो मिशन प्रभयस्इ को मिशनagusयों, प्रभयस्वित्राप प्रहा गरंद भयों, आ rust का हो. चुक्ताव में करता है। तूर्थ आत्मा को पूरा अभिशेख परमुसर ले भन्न भय आँशार परमुसर को आत्मा आमी माति हुआ कि नहीं कि आमरो लागी परमेश्वर को यो अलावकिक सक्ति हो यो पाय का सौंँ तेसलिए गरदा यो परिष्ट्र सामना गरने सक्ति ये सुली आमिलाए पठाई देनों भाय का सा जो बेकती एक जाना उनुँचा मां सल्लाकार सक्ति को आत्मा ज्यान को आत्मा बुद्धि क आत्मा भाय को आत्मा आनि परमेश्वर आजा हमरो सात्मा होनुचा अनि तेया आत्मा मा आफेले वांको इचा पुरा होस प्रभू मेरो इचा होई ना तपाय का इचा पुरा होस हमरो इचा पुरा होस मनेरा आमिले पुरा गरनुचा आज सनसार का मानिसरू ये सुलाइ न प्राथ्नागरऊं, प्रभूसंगा आरपऊं, अनि हमरो इच्छा, हमरो मनली में, हमरो परिवार में, बेक्तिगात ज़िवन में, मिशेस गरिकना आमि, हमरा अधीन पाष्टर गुरुवा का परिवार, समेल कार्थव गुरुवार, रोबर कार्थव गुरुवार का परिवार को लागी, स्विंग पाष्टर गुरुवामा को लागी, छोरी आसा को लागी, रसासा थे दानु को लागी, अनि प्रभु अनि अतसा को लागी, वाक्सा को लागी अब पाष्ण गुर्वालाई दिन्चु धन्यवाद अब पाष्ण गुर्वालाई भी अब पाष्ण गुर्वालाई भी अब पाष्ण